हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। और इस वीडियो पे मैं आज आप लोगों को यहाँ पर बताने वाला हूँ class11th का कंप्लीट syllabus को, ठीक है। और दोस्तों ये जो दोस्तों जो है ये ऑफिशियल है 2022-23 सेशन का, ठीक है। और दोस्तों एक फेक आप लोगों का syllabus दोस्तों वायरल हो रहा था, वो बिल्कुल ही गलत था। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं डायरेक्ट ऑफिशियल का इसका लोगो भी है, ठीक है, जो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर लिखा है प्रथम एवं द्वितीय सर्वाधिक परीक्षा पाठ्यक्रम, ठीक है, इसका लोगो भी दिया गया है। और यहाँ पर देख सकते हो शैक्षणिक सत्र यहाँ पर दिया गया है 2022-23 के लिए। ये एकदम ऑफिशियल है, आपको टेंशन नहीं लेना है। आप लोग देख सकते हैं jac Board का ऑफिशियल यहाँ पर दिया गया है, झारखंड यहाँ पर शिक्षा परियोजना परिषद का यहाँ पर दिया हुआ है। ये दोस्तों JCERT का है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से इसका लोगो दिया गया है जो कि एकदम ऑफिशियल है। और यहाँ पर आप लोगों को मैं कंप्लीट दिखाने वाला हूँ। ये है क्लास नाइन्थ का, ठीक है। ये मैं अगले वीडियो पे बताऊंगा, इस वीडियो पे सिर्फ और सिर्फ class11th के लिए बताऊंगा, ठीक है। तो class11th के स्टूडेंट के लिए यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ और आगे क्लास ट्वेल्थ के लिए भी बताऊंगा, ठीक है। तो आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। तो देख लेते हैं syllabus यहाँ पर क्या होने वाला है, ठीक है। तो देखते हैं class11th का syllabus कहाँ है, ये तो क्लास टेंथ का है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे class11th का syllabus, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पर आप लोग देखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो class11th ग्यारहवीं का दोस्तों यहाँ पर syllabus बताने वाला हूँ 2022-23 सेशन का, जो आप लोगों का टर्म वन और टर्म टू दोनों के लिए यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों जो इस साइड में दिया गया है इसे आपको अभी ध्यान देना है। और दोस्तों ये टर्म टू के लिए मैं आगे बताऊंगी, आपको टेंशन नहीं लेना है। अभी आपको टर्म वन पर सिर्फ और सिर्फ फोकस करना है आपको, और कुछ नहीं आपको फोकस करना है, ठीक है जी। तो चलिए देखते हैं। और ये है हिंदी कोर का शायद, ठीक है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर लिखा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए फ्रेंड, यहाँ पर डायरेक्ट लिखा हुआ है हिंदी कोर, ठीक है। हिंदी कोर के जो जो स्टूडेंट है वो इस syllabus को देख सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर देखिए क्या क्या पढ़ना है, प्रेमचंद्र, ठीक है, जो कि यहाँ पर लिखा गया है। उसके बाद आप लोग ये जो चैप्टर है ये आपको पढ़ना है, आप लोग स्क्रीनशॉट कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट आप लोगों को ये पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा telegram चैनल पर, ठीक है। तो हमारे telegram चैनल पर जुड़ जाइए जल्दी जल्दी, ठीक है। आगे देखिए, आगे आपका ये काव्यखंड से है, तो इसे भी आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे के syllabus को यहाँ पर बताते हैं। और ये भी आगे का syllabus है हिंदी कोर का, ठीक है। तो आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद आते हैं हिंदी इलेक्टिव पर, और हिंदी इलेक्टिव में आपको इतने चैप्टर पढ़ना है जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इधर में जितना भी चैप्टर दिया हुआ है इसे आपको कब पढ़ना है, अभी पढ़ना है टर्म वन पर, ये हिंदी इलेक्टिव का है, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं और आप लोग स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा ताकि मुझे भी आसानी से अब मैं आपको बता सकूं, ठीक है। इतना बताना संभव नहीं है कि वीडियो पे, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं ये भी हिंदी इलेक्टिव का ही है, ठीक है। तो आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिए जल्दी से जल्दी। चलिए आगे बढ़ते हैं।
और यहाँ पर है हिंदी बी का सिलेबस, ठीक है, class11th का हिंदी बी के लिए भी है, ठीक है। ये है हिंदी बी का सिलेबस, ठीक है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। ये है हिंदी बी का, ठीक है। तो आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिए, उसके बाद आगे बढ़ते हैं और आगे भी कुछ चैप्टर हैं यहाँ पर देख सकते हैं, इससे भी स्क्रीनशॉट कर लीजिए। यहाँ पर व्याकरण में देखिए क्या क्या पढ़ना होगा, संज्ञा और संज्ञा के भेद, सर्वनाम और सर्वनाम के भेद, ठीक है, विशेषण और विशेषण के भेद, लिंग निर्णय, ठीक है। उसके बाद शब्द रूप, विसर्ग और प्रत्यय के बारे में पढ़ना होगा, जो कि मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा, ठीक है, आपको टेंशन नहीं लेना है। और दोस्तों ये जो है ये आपका संस्कृत का है, आप लोग देख सकते हैं ये किस चीज़ का, ये संस्कृत का है। संस्कृत आप लोग यहाँ पर स्क्रीनशॉट कर लीजिए, जितना भी चैप्टर यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं और आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है। तो आप लोग I hope आप लोग कर लिए होंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले सब्जेक्ट यहाँ पर दिया गया है मैथ का, ठीक है। तो मैथ में देखिए आपको क्या-क्या पढ़ना होगा, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं मैथ में आपका जो सेट है समुच्चय इसे पढ़ना होगा, रिलेशन एंड फंक्शन संबंध एवं फलन इसे पढ़ना होगा। उसके बाद ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन, ठीक, इसे भी पढ़ना होगा। उसके बाद देखिए आगे देखिए क्या है, यहाँ पर कुछ चैप्टर और भी दिया गया है जो कि आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है। मैं एक एक करके बताने चलूँगा तो आप लोग का वीडियो का लेंथ भी बहुत ही बड़ा हो जाएगा और भी सब्जेक्ट बचा हुआ है जो कि मुझे बताना है, ठीक है। और ये है टर्म टू का, इसे अभी आपको फिलहाल नहीं ध्यान देना है, आपको इसके ऊपर ध्यान देना है, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आपका तैयारी भी अब धाका तरीके से हम लोग करेंगे। ये है फिजिक्स का, ठीक है, ये है आप लोग का फिजिक्स का है, देख सकते हो। फिजिकल वर्ल्ड आपको पढ़ना है, यूनिट एंड मेजरमेंट आपको पढ़ना है, ठीक है, मोशन इन स्ट्रेट लाइन पढ़ना है, मोशन इन प्लेन पढ़ना है, लॉ ऑफ मोशन पढ़ना है, ठीक है। तो ये चैप्टर आपको पढ़ना है, ठीक है, फिजिक्स का है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए और भी चैप्टर होगा, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं और भी तीन चैप्टर दिया गया है जो कि आपको टर्म वन में पढ़ना है जी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड आगे देख सकते हैं यहाँ पर है केमिस्ट्री का, केमिस्ट्री में पढ़ना है some basic concept of chemistry, structure of atom, ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट, ठीक है, पीरियडिक इन प्रैक्टिस आपको पढ़ना है। उसके बाद आपको स्टेट्स ऑफ मैटर पढ़ना है, हाइड्रोजन पढ़ना है, एस ब्लॉक एलिमेंट पढ़ना है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपको यहाँ पर जो ये जो चैप्टर है इसे ही पढ़ना है और आपको कुछ भी चैप्टर आपको देखना नहीं है। आप लोग अभी टर्म वन की तैयारी कीजिए और इसका भी एमसीक्यू का सीरीज बहुत ही जल्द चालू हो जाएगा, आप लोगों को लाइव टेस्ट भी लिया जाएगा, ठीक है, आपको टेंशन नहीं लेना है, चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से हो। ये है बायोलॉजी का, ठीक है, बायोलॉजी में द लिविंग वर्ल्ड पढ़ना है, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन पढ़ना है, प्लांट किंगडम पढ़ना है, एनिमल किंगडम पढ़ना है। इसी प्रकार से कुछ चैप्टर दिया गया है जो कि आपको पढ़ना है टर्म वन में, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं यहाँ पर जल्दी से जल्दी, ठीक है। और यहाँ पर है हिस्टोरिका यानी कि इतिहास का, जो कि आप लोग देख सकते हो समय की शुरुआत, शुरुआत से, ठीक है। और भी यहाँ पर है कुछ चैप्टर जो कि आपको पढ़ना है टर्म वन में, आप लोग स्क्रीनशॉट करके रख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले मतलब जो भी विषय है देखते हैं। तो अगला विषय है भूगोल, ठीक है। भूगोल में आपको क्या-क्या पढ़ना है देख सकते हैं।
यहाँ पर पुस्तक है भौतिक भूगोल का मूल सिद्धांत, ठीक है, इसमें आपको पढ़ना है भूगोल एक विषय के रूप में, उसके बाद पृथ्वी की उत्पत्ति एवं विकास, ठीक है, उसके बाद पृथ्वी की आंतरिक संरचना, ठीक है, उसी प्रकार से यहाँ पर खनिज एवं सेल, उसके बाद महासागर और महाद्वीपों का महाद्वीपों का वितरण, ठीक है, इसी प्रकार से आपको चैप्टर को पढ़ते जाना है। आप लोग स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, ठीक है, जल्दी से जल्दी स्क्रीनशॉट कर लीजिए, इसका आप लोग का जो है तैयारी भी करेंगे। यहाँ पर दोस्तों इकोनॉमिक्स class11th में पढ़ना है, जो आपका पहला बुक है अर्थशास्त्र की सांख्यिकी, इसमें परिचय पढ़ना है, आंकड़ों का संग्रह पढ़ना है, आंकड़ों का संगठन पढ़ना है, आंकड़ों का प्रतिष्ठीकरण पढ़ना है, ठीक है। और दोस्तों दूसरा बुक में आपको स्वतंत्रता की पूर्व भारतीय अर्थव्यवस्था ये पढ़ना है, भारतीय अर्थव्यवस्था पढ़ना है, उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण एक समीक्षा पढ़ना है, निर्धनता, उसके बाद मानव सॉरी भारत में मानव पूंजी का निर्माण, ठीक है, ये चैप्टर आपको पढ़ना है। आप लोग स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों, तो आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और ये है कॉमर्स, ठीक है, तो ये आप लोग देख सकते हैं, आप लोग स्क्रीनशॉट भी कर लीजिए, ठीक है। ये भी है बीएसटी का, ठीक है, ये है कॉमर्स जो है, आप जो जो स्टूडेंट लिए हैं तो वो लोग भी स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है। बहुत ही आसान चैप्टर यहाँ पर दिया गया, आपको तैयारी कराएंगे पूरा, ठीक है। और ये है कॉमर्स ए सी टी के, यहाँ पर देख सकते हो विषय है, तो ये आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिए। उसके बाद अगला विषय यहाँ पर देख सकते हैं, अगला विषय ये कॉमर्स का है, ठीक है, तो आप लोग स्क्रीनशॉट कर लिए होंगे। तो आगे बढ़ते हैं, ये है इंग्लिश कोर का। इंग्लिश कोर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, जिसमें आपको क्या-क्या पढ़ना होगा। चलिए इसकी भी तैयारी हम लोग करेंगे अच्छे तरीके से, तो आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिए पहले, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों दिया गया, आप लोग देख सकते हैं जो भी चैप्टर यहाँ पर दिया गया इसका भी हम लोग कंप्लीट यहाँ पर तैयारी भी करेंगे, ठीक है। और इसका दोस्तों और एक ये आया था, क्या बोलते हैं, syllabus, जो कि बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा था, वो एकदम गलत है, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए आप लोग यहाँ पर देख सकते हो क्लोजेज, मॉडल्स, टेंस या डिटर्मिनेंट्स, ठीक है, ये आपको ग्रामर सेशन में पढ़ना है और वॉइस चेंज भी आपको पढ़ना होगा, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़े तो आगे देख सकते हैं ये है बुक का, ठीक है, the portrait of a lady hornbill book का है, ठीक है। उसी प्रकार से जो भी यहाँ पर चीज़ दिया हुआ है, जो भी चैप्टर दिया हुआ है, आप लोग स्क्रीनशॉट करके रख लीजिए, ठीक है। उसके बाद आप लोग का पोएट्री सेशन का है ये फोटोग्राफ, ठीक है, इसी प्रकार से यहाँ पर दिया गया है the voice of the rain, ठीक है। उसी प्रकार से तीनों चैप्टर आपको पढ़ना होगा, ठीक है, आप लोग स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं। उसके बाद अगला बुक आता है यहाँ पर टेक्स्ट बुक देख सकते हो स्नैपशॉट का, ये भी देख सकते हो यहाँ पर the summer of the beautiful white horse, ठीक है, ये भी आपको पढ़ना है। उसके बाद the address आपको पढ़ना है, रंगाज मैरिज आपको पढ़ना है, ठीक है। और यहाँ पर और एक चैप्टर है, इसे भी आपको पढ़ना है। अब हम लोग देखते हैं इंग्लिश सिलेक्टिव का, और इंग्लिश सिलेक्टिव में क्या-क्या पढ़ना है आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। अनसीन पैसेज ये ग्रामर सेशन का है, ठीक है, ये पर दोस्तों देख सकते हैं, तो आप लोग इसे स्क्रीनशॉट कर लीजिए, है बुक का, ठीक है, टेक्स्ट बुक का, जो कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी कर लीजिए। द यहाँ पर पोएट्री से भी है, ठीक है। तो I hope आप लोग स्क्रीनशॉट कर लिए होंगे। चलिए इतना ही था आप लोगों का syllabus जो कि मैंने बता दिया, और अगले वीडियो पे हम लोग class eleven tenth sorry tenth eleventh के भी बताएंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो पे बहुत जल्द, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।